हेलो फ्रेंट्स आज हमें बहुत सुन्दर डिजैन बनाएंगे जो कि जालीदार है नेट फेटन है लेकिन बनाने में बहुत आसान है और देखने में खुबसरत भी है आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं जैसे कि बेबी स्वेटर लेडिज काडिगन जन्ट स् स्कार्प कुछ भी बना सकते हैं किसी भी कलर में आप इसे बुणेंगे तो अच्छा ही लगेगा तो चलिए शुरू करते हैं देखिए ये पहले मैंने कुछ लाइन्स इस तरह से बुण लिया है फ्रॉंट साइट के सीधा फंद और वेक साइट के उल्टा फंद इस तरह से मैंने कुछ लाइन्स बना लिया है अभी हमें यह डिजाइन बनाने के लिए यह फास्ट रोह में उल्टा फंदा डालना है फ्रॉंट साइट के हमें उल्टा फंदा डालना है कि देखिए इस तरह से पूरा लाएं हम उल्टा फंदा डाल रहेंगे कि देखिए फ्रॉंट साइट में हमने पुरा उल्टा फंदा इस रो में बना दिया है अब बैक साइट में हमें अपना जाली वाला डिजाइन डालना है यह जाली है हमें यह बैक साइट में बनाना है तो फ्रेंट्स देखिए फर्स्ट जो फंदा है मैंने इसे स्लिप करके यह सलाई में ले लिया है अभी धागा हम आगे ले आएंगे और यह जो दो फंदा है इन दोनों फंदों को हम एक साथ सीधा बुनेंगे इस तरह से देखिए जब हम यहां धागा आगे ले आते हैं और दो फंदों को सीधा पुनते हैं तो यहां हमारा जाली पुड़े जाता है इसी तरह हमें रिपीट करते जाना है आगे भी धागा आगे ले आएंगे और दो फंदों का एक करके हम सीधा सीधा पुनते हैं उसी तरह हम बनाएंगे फिर हम धागा आगे ले आएंगे और यह जो दो फंदा है इसी को सीधा पुनेंगे एक साथ तो हमारा डिजाइन का सेकेंड रो यह हो गया अभी हमें थाड हो जो है उसे फिर से हमें फ्रॉंट साइट में उल्टा फंदा जैसे बुनते हैं उल्टा बुनेंगे मतलब सारे के सारे उल्टा फंदा डालेंगे देखे कितना आसान डिजाइन है लेकिन देखने में बहुत अच्छा लगता है यह नेट पटन है जालीदार पटन है लेकिन बुनने में बहुत ही आसान है यह पूरा लाइन हम उल्टा फंदा डाल लिया इस तरह से यह हमारा डिजाइन हो गया तो इसके बाद हमें क्या करना है इस तरह से बीच में हमें यह प्लैन बुनाई करना है मतलब फ्रंट साइड में सिधा और बेक साइड में उल्टा चले हम यह बेक साइड में आगे हैं तो यहां में सारे के सारे अब उल्टा ही बुनना है यह बेक साइड में हमारा यह पूरा लाइन हो है पूरा रोज हो है हुमने उल्टा खंदा डाल जा अब फ्रंट साइड में हमें इस तरह से सीधा हमना डालना है फ्रंट साइड में यह होगे हमारा यह वाला डिजाइन देखिए कितना आसान है यह हम पहले यह फ्रंट लाइन में एक लाइन हम उल्टा खंदा डाल लिया फिर पीछे से हमने जाली डाला है और फिर फ्रंट में एक लाइन हमने उल्टा खंदा डाले बना लिया इसके बाद हमारा यह डिजाइन त्यार हो जाता है बहुत ही आसान है बहुत ही सिंपल है आप यह जोर डिजाइन के पीज में गैप जितना चाहे रख सकते हैं आप चाहे तो चार लाइन लग सकते हैं तो इसी तरह हमारा ये आसान और सुन्दर डिजाइन तियार हो जाता है थेंक यू पर वाचिंग वीडियो